बिस्मिल्लाहे रामाने रहीम, अस्सलाम लेकुम, आज हम बनाएंगे मतन कराई, ये एक किलो से थोरा से ज्यादा है गोश्ट, अच्छे से धो लिया है, मैंने इसको सिरके और नमक वाले पानी से, तो कराई में आप इसको फ्राई करेंगे, गलाएंगे कुकर में, क्योंकि इसको इस तरह गलाया हो तो एक से दो घंटे लग जाएंगे, आईल हस बेजरूरत मैंने डाल दिया है, अगर कम लगा तो थोरा सा ओड डाल दूँगी, हलका सा आईल गरम हो जाए तो फिर इसमें ग जब तक इसका पाने कुछप हो जाएगा अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो फिर प्रेशर कुकर में डालेंगे, सिर्फ आप इसमें नमक डालेंगे यह एक छोटा चमाच, नमक कम ज्यादा बाद में भी हो सकता है और यह खड़े मसाले हैं, दो छोटी तेज पते, दाल चीनी, बादियान के फूल, बड़ी अलैची, थोरस हजीरा, कुछ लोंग और कुछ साबे तम निर्चे काली तो फ्राइ होने पर मिलते हैं तो यह देखें, यह पानी बिल्कुल खुश्ट हो गया, अब यह सिर्फ आइल बाच गया, इसमें में डालूंगी दो छोटी अलैची, अब इसमें डालूंगी दो छोटी अलैची, और करीब दो चुटकी सौफ, बाकी के मसाले जो हैं वो इसमें प्रेशर कुकर में डाल के गोट, फिर मैं दिखाती हूं आपको, प्रेशर के दिखाती हूं आपको बड़के, कि दूएड़ ते ता जो हैं झालोंगी कि दुटकी सामाव हैं, अल्ष्य वोगले, का एज दूएवावाव हैं? कि अधर रख देंगे सुर्ख मिर्च एक चमच सफेद मिर्च पोड़र एक चमच के करीद फल्दी चिठाई चमच कच्री पोड़र आधा चमच जो गोष्ट को गलाने में मदद करता है और यहां पर डाल देंगे हम तक्रीबर एक गिलास पाने का तक्रीबर दर्म्याने साइज का लैसन होगा यह फ्राई किया हुआ और एक बारा चमच ओड़ डालेंगे और एक चमच छोटा लैसन पेस्ट और यह लैसन पेस्ट तक्रीबन तीन टामाटर के बराबर में डालूंगे काली मिर्स कोडर फिर बाद में डालेंगे अगर जहां डाले तो गोश्ट काला हो जाएगा तो करते हैं आप इसको बंग बीस से पचीस मिनट के लिए यह सीटी लगा दिये तो मिलते हैं बीस पचीस मिनट के बाद तो आदर घंडे बाद मैंने चूला बंद का दिया था तक्रीबन अब इसका गैस निकल गए तो गोश्ट मेरे ख्याल में डाल गया है अब इसको वाफ सी करही में उलड़ देंगे बिसमिलाहित्व मेरे तो अब इसका पानी खुशक कर लेंगे इसी तरह जो घौ Ciao घूर मिए इसी में गल जाएगा तक्रीबान इसको 10-15 मिनार लगेंगे पानी खुश्क होने में अब थोरी सी कसर है पानी खुश्क होने में बस पांच मिनाट तक गोश्क भूनेंगे क्यों इसको पहले भी भून के मैंने चरहाया है बस मजीद पांच मिनाट इसको भूनेंगे तो इसको बहुत ज्यादा भून लिया है यह करीब एक पौव मेरे पास दई है और यह एक यूज अद्रक पेस्ट का आधा धकन मैं डालूँगी इसमें सिर्के का यह वाला एक चमच धन्या पोड़र आधा चमच काली मीर्च पोड़र अब भल की आंच पे मजीद इसको दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे तो उसके बाद हमारा मटन करही त्यार हो जाएगे तो यह देखें रही भी अच्छे से भून ली है अब इसमें डालेंगे आधा चमच पिसा हुआ गरा मसाला और यह कुछ सुरक रंग की हैं एक मीरच कटी हुई और सबस रंग की और दो से तीन सलाइसिस में डालूंगे लेमू के तो जी यह मतन करही हमारी त्यार है इसी के साथ मैं आप से लोगों से लेती हूँ इजादत नेक्स वीडियो के अता के लिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें दौाओं में याद रखें अल्ला हाफेज